दोस्तों, India में हर साल ऑन एन एवरेज डेढ़ लाख लोगों की डेथ हो जाती है कार एक्सीडेंट या फिर रोड एक्सीडेंट में। तो उसके अलग अलग रीजंस होते हैं, बट बेसिकली एक जो बात होती है दोस्तों, सेफ्टी, कार की सेफ्टी, वो लोगों लोग उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। तो जब भी कोई नई अपनी कार खरीदने जाता है दोस्तों India में, तो लोग ज़्यादातर या तो फीचर्स पे ध्यान देते हैं या फिर लुक्स पे, रोड प्रेजेंस पे या फिर उसके इकोनॉमी पे। बट मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा जो प्रायोरिटी देनी चाहिए वो सेफ्टी को देनी चाहिए। सेफ्टी जो है वो टॉप नॉच पे होनी चाहिए दोस्तों। सबसे पहले अपनी सेफ्टी देखो या उसके बाद ही कार के फीचर्स या फिर इकोनॉमी देखनी चाहिए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि India की टॉप safest 15 कार्स कौन सी हैं। सो दोस्तों, बेसिकली कैसे डिटरमाइन होता है कि कौन सी कार कितनी सेफ़ है और उसको कैसे five star rating, three star या फोर स्टार या कितने भी स्टार होते हैं वो किस बेसिस पे दिए जाते हैं। मेरा कहने का मतलब है दोस्तों कि उसको सेफ़ कितनी सेफ़ है वो कैसे डिटरमाइन किया जाता है। तो दोस्तों, इसके लिए कुछ ऑर्गेनाइजेशन होती है जैसे कि global ncap, जिसका आपने नाम नाम सुना ही होगा। एनकैप का मतलब होता है दोस्तों न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम, जिसमें ऑर्गेनाइजेशंस उस कार को एक्सीडेंट करवाते हैं, उसका साइड इम्पैक्ट, फ्रंट इम्पैक्ट देखते हैं, उसमें सेंसर्स लगे हुए हैं दोस्तों, उसमें थ्री डमीज़ भी होते हैं दोस्तों, जो एक चाइल्ड सेफ्टी को कैलकुलेट करता है और एक अडल्ट सेफ्टी को कैलकुलेट करता है। तो अलग अलग सेंसर्स होते हैं कि फ्रंट और साइड इम्पैक्ट और सारे इम्पैक्ट को वो कैच करते हैं। उसके बाद उस डिसाइड होता है कि कार कितनी सेफ़ है। ये जो पूरा क्रैश टेस्ट होता है दोस्तों, ये कुछ मिनट में ही हो जाता है, थ्री मिनट के अंदर ही हो जाता है, बट इसको पूरा सेटअप करने के लिए तीन दिन का समय लगता है दोस्तों। तो जैसे कि दोस्तों global ncap है, वैसे बहुत सारे एनकैप होते हैं दोस्तों, अलग अलग कॉन्टिनेंट, अलग अलग कंट्रीज़ के लिए, जैसे कि लैटिन एनकैप है, एशियन एनकैप है, जापान का जे एनकैप है, चाइना का सी एनकैप है। इन सभी में जो सबसे हार्ड है दोस्तों वो है लैटिन एनकैप, जिसमें सबसे ज़्यादा टफ प्रोटोकॉल होते हैं दोस्तों कि मान लो अगर India में कोई गाड़ी अगर फाइव स्टार लेके आती है तो लैटिन एनकैप में मुश्किल से एक एक स्टार ही ला पाएगी दोस्तों, इतने स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल्स होते हैं उसमें। उसका भी अलग अलग रीज़न है दोस्तों, क्योंकि वहाँ पे जो स्पीड लिमिट या फिर उसकी जो स्पीड होती है कार्स की वो ज़्यादा होती है, क्योंकि वहाँ के रोड्स अच्छे हैं और जो उनकी स्पीड जो नापी जाती है दोस्तों वो माइल्स पर आवर में होती है। तो इसलिए ये जो लैटिन एनकैप है ये सबसे हार्डेस्ट एनकैप माना जाता है दोस्तों। इसमें फाइव स्टार लाना मतलब बहुत ही ज़्यादा मुश्किल वाली बात होती है किसी भी कार कंपनी या ब्रांड को। बहुत सी कंपनियां खुद से भी अपनी कार बेचती हैं जो कि अच्छी अच्छी कंपनीज़ होती हैं, और जिन कंपनीज़ को पता होता है कि अपनी कार में कोई स्टार आने ही वाला नहीं है, ज़ीरो स्टार भी नहीं आया है, तो खुद से नहीं बेचती हैं। बट ये जो एनकैप की ऑर्गेनाइजेशन होती है ये खुद से ख़रीद के भी इसको मेजर करते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए सीधे अभी हम वीडियो में स्टार्ट करेंगे। इससे पहले दोस्तों एक रिक्वेस्ट है कि ऐसी वीडियो बनाने के लिए मुझे बहुत सी रिसर्च करनी पड़ती है, बहुत ही एफर्ट्स लगते हैं इसमें। तो अगर आप चैनल पर नए और चैनल को subscribe नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर दो मुझे सपोर्ट करने के लिए। तो दोस्तों नंबर 15 पर आती है निसान की मैग्नाइट, जिसने global ncap में फोर स्टार हासिल किए थे और अडल्ट सेफ्टी में इसने 11.85 स्कोर किया था और चाइल्ड सेफ्टी में इसने 24.88 स्कोर हासिल किए थे।
आगे बढ़ने से पहले मैं दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ कि global ncap में जितने भी क्रैश टेस्ट होते हैं दोस्तों वो 64 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे होते हैं। उसके बाद आती है नंबर 14 पर होंडा सिटी फोर्थ जनरेशन की बात कर रहा हूँ दोस्तों मैं। तो इसके जो global ncap में इसने स्टार लाए थे वो थे four star with adult safety rating और 12.03 पॉइंट्स के साथ, और जो चाइल्ड सेफ्टी थी उसके पॉइंट्स से three thirty eight point twenty seven. Next जो है दोस्तों थर्टीन नंबर पर है रेनॉल्ट की काइगर, जिसने फोर स्टार लाए थे global ncap में, जिसकी safety rate twelve point thirty four points लाए थे अडल्ट के लिए, और जो चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग थी दोस्तों वो twenty one point zero five points उसने लाए थे। Next one is Maruti Suzuki Brezza, जिसने फोर स्टार रेटिंग लाई थी दोस्तों twelve point fifty one adult safety rating, और जो चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग पॉइंट्स में थी दोस्तों वो 17.93 थी। उसके बाद दोस्तों आती है टाटा की टियागो, जिसने फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग लाई थी दोस्तों, और जो अडल्ट के लिए जो पॉइंट स्कोर किया था उसने वो था 12.52 एंड जो चाइल्ड्स के लिए किया था दोस्तों वो 34.15 स्कोर किया था। नेक्स्ट जो है दोस्तों number ten Tiago and Tata Tigor जो है दोस्तों दोनों सेम फ्रेम पे बनी है, दोनों सेम ही मॉडल है, बस एक हैचबैक और एक सीडैन वर्जन है। तो दोनों की सेफ्टी रेटिंग भी सेम ही है फोर स्टार, जो कि अडल्ट के साथ four twelve point fifty two and child safety थी इसकी थ्री स्टार, जो कि thirty four point fifteen safety rating आई थी। नेक्स्ट जो कार है दोस्तों वो है महिंद्रा की थार, जिसकी फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग आई है दोस्तों global ncap में, जो कि अडल्ट्स के साथ 12.52 स्कोर किया था और चाइल्ड सेफ्टी के लिए इसने 41.11 सेफ्टी रेटिंग स्कोर किया था। उसके बाद सेम महिंद्रा की दूसरी एक कार कार है दोस्तों एम कह सकते हैं उसको आप। ये ज़्यादातर बिकती तो है नहीं मार्केट में, बट सेफ्टी रेटिंग है दोस्तों वो है four star 12.85 with adults and with child safety rating इसकी आई थी टू स्टार, जो कि 22.22 सेफ्टी रेटिंग इसने की थी। नेक्स्ट जो है दोस्तों वो सेवन्थ पे आती है टोयोटा की अर्बन क्रूज़र, जो कि मारुति की ब्रेजा ही है, बट इसने मारुति की ब्रेजा से ज़्यादा स्कोर किए हैं दोस्तों, जिसकी सेफ्टी रेटिंग है four star with 13.52 adult and with child safety rating 36.68 इसने पॉइंट स्कोर किए थे। नेक्स्ट जो है दोस्तों नंबर सिक्स पे होंडा की जैज़, और इसने जो स्कोर किए थे four star with adult safety rating, इसकी रेटिंग थी 13.89 और जो चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग थी दोस्तों वो थी thirteen one point fifty four. Next जो कार है दोस्तों वो फिर से एक बार महिंद्रा की है, जो कि XUV 700, जो इसने फाइव स्टार रेटिंग लाई थी दोस्तों, और अडल्ट सेफ्टी रेटिंग में इसने 16.03 स्कोर किया था और चाइल्ड सेफ्टी के साथ इसने 41.66 पॉइंट स्कोर किए थे। उसके बाद उसके बाद जो कार आती है दोस्तों वो है टाटा की nexon. ये India की सबसे पहली ऐसी कार थी जिसने फाइव स्टार रेटिंग लाई थी दोस्तों, और इसने रेवोल्यूशन स्टार्ट कर दिया था India में, जो कि India की सबसे पहली फाइव स्टार रेटेड कार थी, और उसके बाद ही टाटा की जो गाड़ियाँ थी वो सबसे ज़्यादा फेमस होने लगी।
और इसकी आज भी वेटिंग लिस्ट बहुत ज़्यादा आती है दोस्तों, और पिछले कुछ महीनों से, आठ से नौ महीनों से ये टॉप सेलिंग एसयूवी में भी आती है। इसने स्कोर किया था दोस्तों फाइव स्टार रेटिंग के साथ, जो अडल्ट सेफ्टी रेटिंग थी पॉइंट्स में वो थी 16.06 और जो चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग थी दोस्तों इसकी जो पॉइंट में की थी इसने 25.00। उसके बाद दोस्तों फिर से टाटा की दूसरी एक कार है टाटा altroz, जो इंडिया की सेकंड सबसे फाइव स्टार रेटेड कार थी। 16.13 अडल्ट ऑक्यूपेंट के लिए सेफ्टी रेटिंग थी और जो कि चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग थी दोस्तों इसकी पॉइंट्स में वो थी 29.00। नंबर टू पर आती है दोस्तों महिंद्रा की XUV 300, जिसने फाइव स्टार लाई थे दोस्तों। अडल्ट सेफ्टी में इसने 16.42 स्कोर किया था और जो चाइल्ड सेफ्टी में था दोस्तों वो 41.66 स्कोर इसने किया था। और नंबर वन पर जो कार है दोस्तों वो है टाटा की पंच, जिसने फाइव स्टार रेटिंग लाई थी, 16.45 अडल्ट सेफ्टी रेटिंग लाई थी दोस्तों इसने, और चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग में इसने 40.89 इसने पॉइंट स्कोर किए थे। सबसे पहली ऐसी कार है जिसकी वन लाख यूनिट सिर्फ छः महीने में कंप्लीट हो चुके थे, मतलब छः महीने में ही बिक गए थे और इससे पहले कोई भी कार इतनी ज़्यादा इतनी जल्दी बिकी नहीं थी। तो ये इंडिया की सबसे फेमस अभी फ़िलहाल जो है वो एक कार है। ये थी दोस्तों top safest car of India की लिस्ट, जो कि टॉप फिफ्टीन कार्स थी, उसके बारे में मैं आपको बताया। तो ये जो पूरी वीडियो थी दोस्तों इसको बनाने में बहुत मेहनत लगती है दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।